Hello Capricorn, welcome to our angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपनी लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखने वाले हैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन, आपके पार्टनर क्या और कैसा फील कर रहे हैं। आइए देखते हैं कार्ड्स के थ्रू। सेल्फ लव, आपके पार्टनर पूरा ध्यान अभी सेल्फ लव पे लगा रहे हैं, सेल्फ लव कर रहे हैं इस समय पर। Values, okay, we have too many differences. हो सकता है कि रिलीजियस आप लोगों में डिफरेंसेस हो, फाइनेंशियली डिफरेंसेस हो, लाइफस्टाइल की डिफरेंसेस हो, कास्ट डिफरेंसेस हो, कुछ ऐसा डिफरेंसेस है जिसकी वजह से आ, आप दोनों के बीच में ये डिफरेंसेस आए हैं। रिवील, बहुत जल्दी उनकी जो ट्रू फीलिंग्स हैं या फिर इनके मन में क्या चल रहा है आपको लेकर रिवील होने वाला है ये, या फिर ये पर्सन आपको क्लैरिटी दे देंगे इस रिलेशनशिप को लेके। रीयूनियन, ओ my God, अगर ये पर्सन रीयूनियन चाहता है और रिवील कर रहा है तो येस, ये अपनी फीलिंग्स आपको एक्सप्रेस करेगा या आपको बताएगा ये क्या फील करता है। डिसअग्रीमेंट में भी आपके बीच में किसी चीज़ को लेके झगड़ा, किसी बात को लेके हुआ था या हुआ है, बट अब ये पर्सन ना कहीं ना कहीं आपको अपने मन की बात, दिल की बात ज़रूर बता देंगे। मे बी अगर ये बहुत टाइम हो चुका है तो इस पर्सन ने सेल्फ लव या हीलिंग कर ली है अपनी, ठीक है। और इस पर ये पर्सन इस समय पे शायद अपने फाइनेंसेस पे भी ध्यान दे रहा हो, मनी इश्यूज देख रहा था मे बी ये पर्सन, ठीक है, किस तरह का। आइए देखते हैं इसकी ट्रू फीलिंग्स क्या है आपको लेकर, क्या फील कर रहा है आपको लेकर। लवर्स मुझे फील हो रहा था, मैंने कहा ट्रू फीलिंग्स, वही लवर्स कैसे नहीं, ट्रू फीलिंग्स से true lovers, yes the lovers का कार्ड, ठीक है। तो let's see, वैसे तो इसको इतना चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, लवर्स आया, पर ये लवर्स क्या बताना चाहता है। ये आपसे, आपके तो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है। हो सकता है ये ऐसी चीज़ें हैं जो आपके रिश्ते को इम्पैक्ट करी, जो बाहर की चीज़ें हैं। आपकी, आपके रिश्ते में इतनी प्रॉब्लम नहीं है, बट ये बाहर की चीज़ें हैं जो आप दोनों के रिश्ते को बहुत ज़्यादा हार्म कर रही हैं। बट let's see क्या है यहाँ पे, क्यों आया है लवर्स। ओके, मुझे दिख रहा है ये पर्सन आपसे प्यार बहुत करते हैं, बट यहाँ पे कोई कमिटमेंट मुझे नहीं दिख रही। कमिटमेंट को लेके प्रॉब्लम्स दिख रही है कि नहीं दे सकते हैं, फैमिली इश्यूज़ या फिर कोई और इश्यूज़ जानते हैं कि हमारे बीच डिफरेंस है, हम प्यार नहीं कर सकते, लेकिन प्यार में तो पड़ चुके हैं, क्या करें अब, ठीक है। या फिर इनसे कोई गलती हुई है, अब उसकी माफ़ी मांगना चाहते हैं आपसे ये, ठीक है, चूँकि उनको रियलाइजेशन हुआ है, ठीक, यस, मुझे ये भी नज़र आ रहा है। और इनको डर भी है कि अगर वो आपके पास वापस आए तो कहीं आप इन्हें रिजेक्ट ना कर दो, कहीं आप इन्हें मना ना कर दो, ठीक है, ये भी मुझे दिखाई दे रहा है। Let's see next step क्या है इनका आपकी तरफ। Four of cups, ये आपके साथ अपना कप शेयर करने के लिए आ सकते हैं, मतलब लाइक ये अपना, अपनी फीलिंग्स, ये रिवील का कार्ड भी है, ये अपनी, ये कप आपके साथ शेयर करने वापस से आए, पर इनको यही बात का डर है कि कहीं ना कहीं आप इनको भाव ना दो, रिजेक्ट कर दो, भूल गए हो, अब आप वैसा फील ना करो शायद। देख लेते हैं फोर ऑफ कप्स क्यों आया है यहाँ पर। ओके, इनको ऐसा लग रहा है शायद आपके पास ऑप्शंस बहुत हैं, आपके पास ऑप्शंस बहुत हैं यहाँ पर। एंड, uh, पास्ट की चीज़ों से ये अभी भी बाहर नहीं निकले, जिसकी वजह से ये हील नहीं हुए हैं। एंड ये कोशिश ज़रूर करेंगे, कई कोशिश करेंगे कि आप इस रिश्ते को, इस रिलेशनशिप को एक मौका दो। अगर आप नाराज़ हो तो, आपने इनको ब्लॉक किया है तो ठीक है, नहीं तो मे बी, uh, इनके पास ऑप्शंस, uh, रहे हैं और इन्होंने दूसरों को यहाँ पे चांस दिया है, बट ये उस चीज़ से खुश नहीं है, वापस शायद आपके पास आना चाहते हैं यहाँ पे, ये भी मुझे दिखाई दे रहा है। आइए देखते हैं ये कब तक आपको कांटेक्ट करेंगे, कब तक आपसे बात करेंगे ये पर्सन। ओके, तो मुझे दिखाई दे रहा आने वाले, अ, थ्री मंथ्स इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए, या थ्री वीक्स कह लीजिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए। और ये पर्सन कोशिश ज़रूर करेगा, ये पर्सन इतनी जल्दी हार नहीं माना, ये ज़रूर आपको कोई कॉल या मैसेज ज़रूर करेगा, क्योंकि ये आपके साथ पार्टनरशिप चाहता है, ठीक है, ये पार्टनरशिप चाहता है और ये इसको ना हारना पसंद नहीं, ये पर्सन हार बर्दाश्त नहीं करता, ठीक है, या रिजेक्शन बर्दाश्त नहीं करता, ये दोबारा आपके पास आएगा यहाँ पे। आइए देख लेते हैं आपके लिए क्या गाइडेंस है इस पर्सन को लेकर, क्या गाइडेंस है इस रिलेशनशिप को लेकर। देखो, मैं यहाँ पे आपसे यही कहूँगी, अगर आपको ऐसा लगता है कि ये आगे नहीं चल सकता, ये रिश्ता, ये रिश्ता आगे नहीं बढ़ सकता किसी भी रीज़न से, अगर आपको ऐसा लग रहा है, या फिर इस पर्सन ने मुझे बहुत हर्ट किया, या ये person on off on off रहता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप अगर चाहो तो इसको एंड कर सकते हो, ठीक है, अ, इस रिश्ते को एंड कर सकते हो, इट्स अप टू यू, ये आपका डिसीजन है, ठीक है। तो ये आपको ऐसा लगता है, क्योंकि मुझे दिख रहा है एक पर्सन बहुत लॉजिकल है और एक पर्सन बहुत इमोशनल है यहाँ पर, ठीक है, और एक उसका लॉजिक को नहीं समझ रहा और ये उसके इमोशंस को नहीं समझ रहा, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा डिसएग्रीमेंट्स हो रहे हैं, प्रॉब्लम्स हो रही हैं, और इस वजह से ये एंडिंग हुई है। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं ये आप पर छोड़ती हूँ कि इट्स अप टू यू, अगर आप एक दूसरे को समझ सकते हो और आप दोनों एक दूसरे को एक मौका देना चाहते हो तो प्लीज़ आप जा सकते हो उस रिश्ते के साथ। लेकिन कहीं आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं, इसमें बात नहीं बन सकती है, जैसे आ-, अगर रीयूनियन होता है, आप फिर से साथ हो, लेकिन फिर वही प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लगी, तो ये अब आपका डिसीजन होगा कि आपको इसमें आगे बढ़ना है या नहीं बढ़ना।
और भी कार्ड देखेंगे आपके लिए। ये पर्सन थोड़ा सा डरपोक है। Talking to other love interest में भी किसी और पर्सन से बात करता है, आपको छोड़ के गया, अनफ्रेंड किया इसने आपको। नॉट फीलिंग कॉन्फिडेंट, इस रिश्ते को लेके कॉन्फिडेंट नहीं है या फिर किसी रीज़न से इसका कॉन्फिडेंस लो हो चुका है, ब्रेकअप की वजह से हो सकता है। अन अनफोकस्ड ऑन लव, ये हो सकता है लव पे कम फोकस कर पा रहे, फैमिली, फाइनेंस, बच्चे इनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेसन टू बी लर्न, जो लेसन था उन्होंने लर्न कर लिया है। लाइस में भी इन्होंने कोई झूठ बोला है आपसे जिसकी वजह से आप दोनों अलग हुए हो। आस्किंग अदर अबाउट यू, हो ये दूसरों से पूछते हैं आपके बारे में। ओके, स्टे ऑप्टिमिस्टिक, यस ये बहुत ही पॉजिटिव है। अनरिक्यूटेड लव, कहीं ना कहीं आ, एक तरफा प्यार रहा है या फिर ऐसे इनको लगा हो, ठीक है, उनको लगा हो कि उन्होंने ही सब कुछ किया या उन्हीं की तरफ से ज़्यादा था, ऐसा कुछ। Karmic, okay, separated, yes, not feeling the same, जैसा आप फील करो वैसा वो नहीं कर रहे हैं। Children involve may be, spying, okay, forgive, new love, okay, maybe किसी न्यू लव से भी कमिंग बैक टू टॉक, ये बात करना चाहते हैं आपसे, ये आ सकते हैं, ठीक है। मे बी कोई न्यू लव इन्वॉल्व था इनके साथ, पर उन, उनके साथ भी उनका कुछ खास नहीं ना रहा हो, ना चला है, जैसे कि हमने बात की इस पर, ठीक है। मे बी उन्होंने कोई झूठ बोला या आपने इनका कोई झूठ पकड़ा जिसकी वजह से आप दोनों अलग हो गए, या फिर थोड़े डरपोक है, अपने फैमिली से रेडी नहीं है बात करने के लिए आपको लेकर, क्योंकि उनको पता है कि मैरिज नहीं हो सकती है, समथिंग लाइक दैट, तो ऐसा कुछ है। Maybe not feeling the same, आप लोग सेम पेज पे नहीं हो इस समय पे, अभी आप कुछ और महसूस कर रहे हो और ये इस रिश्ते को लेके कुछ और महसूस कर रहे हैं, ठीक है। मे बी आप में से कुछ लोग, आप में से दोनों की में से किसी एक की हीलिंग हो गई है, लेकिन किसी अभी, किसी की अभी भी चल रही है, ठीक है। तो कोई रेडी है इस रिश्ते को वापस से शुरू करने के लिए, लेकिन एक रेडी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा इम्बैलेंस भी है एंड एक ने तो लेसन लर्न कर लिया, शायद एक ने अभी नहीं किया है। यहाँ पे एक माफ़ी चाहता है, यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ, ठीक है, और एक किसी और से बात कर रहा है। तो यस, डिफरेंसेस हैं यहाँ पर। तो ये थी आपकी रीडिंग। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, रेजोनेट हुई है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel. Thank you for watching.